नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bound to education में। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज का ये वीडियो JSSC lab assistant और jssc pgt के सारे विद्यार्थियों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। खास करके jssc pgt के सारे बच्चे आज के इस वीडियो को शुरू से अंत तक अवश्य ही देखिएगा, ताकि आप वो गलती ना दोहराए जो कि jssc lab assistant के बच्चों के द्वारा किया गया। क्योंकि देखिए दोस्तों, आप सभी को पता होगा टोटल 690 पदों पर यहाँ पे वैकेंसी निकला था lab assistant का, लेकिन यहाँ पे देखिए 550 प्रयोगशाला सहायकों की ही नियुक्ति की जाएगी। 29 दिसंबर को इनको नियुक्ति पत्र दिया जाएगा, ठीक है। 26 दिसंबर को इनका काउंसलिंग हुआ जैक ऑफिस में, उसके बाद इनको कहा गया कि 29 दिसंबर को आपको सीएम के द्वारा नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों, सबसे बड़ा सवाल यहाँ पे ये उठता है कि 690 पदों का यहाँ पे वैकेंसी था, जबकि 690 पदों के लिए 800 से भी ज़्यादा लोगों को बुलाया गया था, मेरे ख्याल से 802 लोगों को बुलाया गया था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। लेकिन फिर भी दोस्तों यहाँ पे टोटल 550 को ही यहाँ पे अभी जो नियुक्ति पत्र है वो दिया जाएगा। अभी भी 140 जो पद है इसको वैकेंट रखा गया है, ठीक है। ऐसा क्यों? बहुत सारे लोगों को पेंडिंग कर दिया गया है, बहुत सारे लोगों का डॉक्यूमेंट रिजेक्ट कर दिया गया है। सभी चीज़ों को एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले देखिए, बायोलॉजी का सबसे कम लिया जा रहा है, ठीक है। इतना मेहनत से आप परीक्षा लिखते हैं, इतना दूर पहुंचते हैं, उसके बाद एक थोड़ा गलती के कारण आपका जो डॉक्यूमेंट है वो रिजेक्ट हो जाता है, पेंडिंग हो जाता है, तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, ठीक है। इसीलिए इसे थोड़ा सा ध्यान दीजिए। देखिए दोस्तों, बायोलॉजी में टोटल 230 पद थे, जिसमें अभी जो लिया गया है मेरे ख्याल से 168, एक दो इधर उधर हो सकता है, 168 पदों पर यहाँ पे जो नियुक्ति पत्र है वो निर्गत की गई है। वहीं केमिस्ट्री का देखिए, केमिस्ट्री का टोटल 230 पद था और अभी जो लिया जाएगा नियुक्ति पत्र जिनको दिया जाएगा 203 पद लोगों को दिया जाएगा, और इसमें अभी 27 पद देखिए अभी भी वैकेंट है, ठीक है। और इसमें देखिए 168 मतलब वन टू थर्टी था, मतलब अभी भी समझ करके चलिए 62 जो पद है वो वैकेंट है, ठीक है। वहीं फिजिक्स में देखिए 179 को फाइनल लिस्ट में दिया गया है जगह, और अभी भी इसमें 51 स्टूडेंट 51 जो पद है इसको वैकेंट रखा गया, ठीक है। तो बड़ी संख्या में यहाँ पे वैकेंट पद है, जबकि मैक्सिमम स्टूडेंट को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया था। बहुत सारे लोगों को रिजेक्ट कर दिया गया, बहुत सारे लोगों का पेंडिंग में रखा गया, ठीक है, पेंडिंग में रखा गया। क्योंकि आप देखिएगा जो भी रिजल्ट जारी किया गया है उसमें नीचे लिखा गया है बायोलॉजी में लगभग 24 स्टूडेंट को पेंडिंग में रखा गया है, केमिस्ट्री में 14 स्टूडेंट को पेंडिंग में रखा गया है, फिजिक्स में 44 स्टूडेंट को पेंडिंग में रखा गया है। और ये चीज़ अभी भी पता नहीं चल रहा है कि किनका डॉक्यूमेंट रिजेक्ट हुआ है और किनको पेंडिंग में रखा गया है, ठीक है।
और उस लिस्ट को अभी JSSC के द्वारा कहा गया है कि इस वीक उनको जारी कर दिया जाएगा। जब जारी किया जाएगा तो पता चल जाएगा कि किनका पेंडिंग में है और किनका रिजेक्ट लिस्ट में चला गया है, ठीक है। यहाँ पे देखिए पेंडिंग का कारण यही है कि उनका डॉक्यूमेंट क्लियर नहीं था। हो सकता है जाति आय में, जाति जो दिखाए थे उसमें प्रॉब्लम था और आपका मार्क्स नहीं बन रहा होगा, या फिर बाद में जब फिर से मिलाया गया उसमें नाम में कुछ त्रुटि होगा, उन सभी में कुछ ना कुछ दिक्कत पाया गया, इसीलिए आपका पेंडिंग में रखा गया है, ठीक है। और ये चीज़ मैंने आपको पहले ही बताया था कि अगर JSSC से एक बार आपका नोटिस मिल जाएगा, किसी चीज़ का अगर कमी हो जाता है, डॉक्यूमेंट में कुछ त्रुटि आता है या फिर स्पेलिंग में कुछ मिस्टेक होता है, एक बार अगर आपको JSSC लेटर थमा देता है, उसके बाद आप JSSC ऑफिस दौड़ते रहिएगा, आपको डेट पे डेट मिलते जाएगा, ठीक है। तो एक बार में आपका क्लियर हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि दूसरा बार में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है अगर आपका पेंडिंग लिस्ट में चला जाएगा। और इतना मेहनत करने के बाद भी इस प्रकार जब आपको देखने को मिलेगा कि आपके साथी का ज्वाइनिंग हो गया और आपका पेंडिंग लिस्ट में है, जबकि आप पास हो चुके हैं, मेरिट में आ चुके हैं, तो आपको कितना खराब लगेगा, ये चीज़ आप समझ लीजिए। तो पीजीटी के जितने भी स्टूडेंट हैं जिनका अभी तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हुआ है, उनको करना ये है कि आपको किसी भी हाल में जितने भी आपके डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है उन सभी डॉक्यूमेंट को आपको पहले ही जुगाड़ कर लेना है, ठीक है। अगर किसी प्रकार फॉर्म जो भरे थे, कंफर्मेशन आपका पेज डाउनलोड होगा या फिर आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा डाउनलोड होगा, उसमें आप अच्छी तरीके से अपना नाम, अपने पिता का नाम, डेट ऑफ बर्थ, सभी चीज़ों को स्पेलिंग मिला लीजिएगा, ठीक है। अगर किसी प्रकार का कोई भी त्रुटि आपको नज़र आ रहा है, ठीक है, हो सकता है गलती में आप फॉर्म भर दिए होंगे, उसमें हो सकता है एक दो स्पेलिंग मिस्टेक हो गया होगा, स्पेस देने में त्रुटि हो गया होगा, तो कुछ भी किसी भी प्रकार का त्रुटि हो आप जाकर के एफिडेविट बनवा लीजिए कोर्ट से, ठीक है, ताकि आपको नोटिस न लेना पड़े। और जिनका रिजल्ट एक ही बार फाइनल में दिया गया है, सेमेस्टर वाइज रिजल्ट नहीं दिया गया है, वो अपना सेमेस्टर वाइज मार्कशीट भी जुगाड़ कर ले, ठीक है। यूनिवर्सिटी जाइए, कहीं भी जाइए, कॉलेज जाइए, वहाँ पे जा कर के आपको वहाँ पे क्योंकि खोजा जा रहा है ईयर, जो ईयर वाइज है या फिर जिनका ईयर वाइज था ईयर वाइज दिखाएंगे और जिनका सेमेस्टर वाइज था सेमेस्टर वाइज दिखाएंगे। तो lab assistant में जो हुआ हुआ, पीजीटी वाले स्टूडेंट सावधान हो जाइए, अभी भी मौका है, ठीक है। और जल्द ही जितने भी स्टूडेंट का वेरिफिकेशन नहीं हुआ था, ठीक है, जैसे कि बहुत सारे लोगों को आपका जिस केमिस्ट्री और फिजिक्स का निकला था, ठीक है, उसमें भी बहुत सारे लोगों को नोटिस दिया गया था, रिजल्ट में उसका प्रॉब्लम था, सीजीपीए अच्छा से नहीं मिल रहा था, वो सभी जा कर के तुरंत से जमा करेंगे, क्योंकि लेट करेंगे तो आप ही का दिक्कत है, ठीक है। 29 तक शायद उनका डेट दिया गया है, तो उससे पहले जा कर के आप जमा कर लीजिए, क्योंकि पीजीटी में जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ था मैक्सिमम स्टूडेंट का कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो रहा था, या तो उनके पास सर्टिफिकेट नहीं था, या तो उनका सीजीपीए में मार्क्स था, मार्क्स था, या फिर उनका हर एक ईयर का मार्कशीट नहीं था, कुछ ना कुछ इस प्रकार का प्रॉब्लम हो रहा था, ठीक है। तो उसे आगे के जो भी स्टूडेंट का रिजल्ट निकलने वाला है दूसरा सब्जेक्ट का, वे सारे स्टूडेंट सावधान हो जाइए, जो कुछ भी प्रॉब्लम हुआ है उन सभी को आपको पता चल गया है, तो उन सभी को आपको ठीक करवा लेना है, ठीक है।
तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही। इसी प्रकार जब भी कोई रिजल्ट या फिर कोई भी नोटिस आएगा JSSC से, उसका अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा। इसीलिए चैनल को अभी से ही सब्सक्राइब करके रखें। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे जरूर लाइक कर दे। आज के इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।